नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों, इस वीडियो के अंतर्गत हम राजस्थान प्रदेश की कला संस्कृति का जो बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, राजस्थान की चित्रकला, उसकी जो विशेषताएं हैं और कहाँ की चित्रकला सबसे ज़्यादा फेमस है और इसके कौन-कौन से चित्रकार थे, उसके बारे में विस्तृत डिटेल इस वीडियो के अंदर हम समझने वाले हैं। दोस्तों, राजस्थान चित्रकला का एक प्रश्न हमेशा राजस्थान सिलेबस के अंतर्गत अवश्य आता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जो चित्रकला है वो है मारवाड़ शैली। मारवाड़ शैली जो चित्रकला है, हम आपको पहले मैप के अंदर बता देते हैं। मारवाड़ जो शैली चित्रकला है वो किस किस जगह पर फैली हुई है। सबसे पहले बीकानेर में, जैसलमेर में, अजमेर में और जोधपुर में। बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, अजमेर, इन चारों जिलों में मारवाड़ चित्रशैला चित्रकला जो है वो फैली हुई थी। अब इसके बारे में विस्तृत डिटेल को जान लेते हैं। सबसे पहले आता है जोधपुर शैली। जोधपुर शैली, इस शैली का जो स्वर्ण काल है वो मालदेव के शासन में काल में था। मालदेव जो जोधपुर के जो राजा थे उनके शासन काल में इस जोधपुर शैली का जो स्वर्ण काल है वो माना जाता है। इस चित्र शैली के अंतर्गत रेत के टीले, ऊंट, कोए, चिंकारा, घोड़े, छोटी छोटी झाड़ियाँ आदि का चित्रण इस शैली की विशेषताएं हैं। उसके बाद यह शैली नाथ नाथ संप्रदाय से संबंधित है। ये जो शैली है वो नाथ संप्रदाय से संबंधित है, क्योंकि यहाँ पर नाथ संप्रदाय का जो है स्थान रहा है। आगे बात करते हैं हम इस चित्र शैली के जो प्रमुख चित्रकार है वो शिवदास, देवदास, रामानाथा, छज्जू सेपू इसके प्रमुख चित्रकार थे। दोस्तों, रामानाथा, छज्जू सेपू बहुत ही ज़्यादा बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि ये किस चित्र शैली से संबंधित थे, तो इसका उत्तर हो जाएगा बीकानेर, सॉरी दोस्तों, जोधपुर चित्र शैली से संबंधित थे। आगे है जोधपुर लघु चित्रकला को हाथ से तैयार किया जाता है। ऊंट की पीठ पर ढोला और मारू जैसे प्रसिद्ध प्रेमियों के दृश्यों को दर्शाती हैं। उसके बाद आगे है दोस्तों रागमाला चित्रावली का जो चित्रांकन है वो वीर जी ने किया था और ये 1623 ईस्वी के अंतर्गत किया गया था। इसी के बाद मारवाड़ शैली में जो दूसरा जो शैली है वो है बीकानेर शैली। इस शैली का जो स्वर्ण काल है वो महाराजा अनूप सिंह के समय को माना जाता है।
इस शैली के जो चित्रकार है वो चित्र बनाकर उसके साथ अपना नाम तथा तिथि अंकित करते थे। नाम तथा तिथि अंकन करने वाले जो चित्रकार थे वो बीकानेर शैली से संबंधित थे। बीकानेर शैली के चित्रकारों को उस्ताद कहा जाता था। बीकानेर चित्रशैली के अंतर्गत प्रमुख चित्रकार रामलाल, अली रजा और हसन जैसे चित्रकार विख्यात थे। उसके बाद अगली मारवाड़ चित्रशैली के अंतर्गत है जैसलमेर शैली। इस शैली का जो स्वर्ण काल है वो मूल राज द्वितीय के शासनकाल को जाना जाता है। लोद्रवा की राजकुमारी मूमल मरु महोत्सव जैसलमेर में आज भी मिस मूमल प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। मरु महोत्सव जो है वो जैसलमेर जिले में मनाया जाता है। उसके बाद दोस्तों इस चित्रशैली का जो प्रमुख विषय है वो मूमल है और मूमल जो है एक लोद्रवा की राजकुमारी थी और ये जैसलमेर चित्रशैली के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट चित्रशैली है किशनगढ़, जो अजमेर जिले से संबंधित है, जिसको हम कागजी शैली भी कहा कहते हैं। यह नारी के सौंदर्य पर आधारित है। इस शैली का जो स्वर्ण काल है वो सावंत सिंह या नागरी दास का शासनकाल था, जिसने अपनी प्रेमिका रसिक प्रिया, जिसका मूल नाम बनी ठनी का मोरध्वज निहालचंद नामक चित्रकार से बनवाया गया। यह क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा गया है कि बनी ठनी किस किस चित्रशैली से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा किशनगढ़ चित्रशैली से। और इसका जो चित्रकार है वो सावंत निहाल चंद जो है इसका चित्रकार है। और जो किसके शासनकाल में ये बनाई गई, तो सावंत सिंह, जिसका दूसरा नाम नागरीदास भी है। नेक्स्ट है, इस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय एरिक डिक्सन व फैयाज अली को जाता है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है कि इस शैली को श्रेय में लाने का श्रेय किसे जाता है, तो इसको एरिक डिक्सन व फैयाज अली फैयाज अली को जाता है। एरिक डिक्सन ने इस शैली को भारत की मोनालिसा कहा है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एरिक डिक्सन ने इसे भारत की मोनालिसा कहा है। पाँच मई उन्नीस सौ तिहत्तर को राजस्थानी चित्रशैली के चित्र बनी ठनी पर डाक टिकट जारी किया गया है। इसी शैली के अंतर्गत अमरचंद द्वारा रचित चांदनी रात की संगोष्ठी, ये भी किशनगढ़ चित्रशैली का प्रमुख विषय था। उसके बाद इस शैली के अंतर्गत मुख्य रूप से केले के वृक्ष को चिन्हित किया गया है। किशनगढ़ शैली कागड़ा शैली और ब्रज साहित्य से प्रभावित हैं। इसके प्रमुख चित्रकार रामनाथ, तुलसीदास, सवाई राम और लाडली दास इस शैली के प्रमुख चित्रकार हैं।
दोस्तों, ये थी हमारी मारवाड़ चित्र शैली। आगे की बात करते हैं हम ढूंढाड़ शैली। ढूंढाड़ शैली जो जो जयपुर के आसपास की शैली है और ये दो जिलों में विकसित हुई, जयपुर और अलवर जिले में। इस शैली की दो उपशैलियाँ हैं, जयपुर शैली और अलवर शैली। बात करते हैं पहले जयपुर शैली की, तो इस शैली में मुगल शैली का सर्वाधिक प्रभाव देखा जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस शैली के अंतर्गत मुगल शैली का सर्वाधिक प्रभाव देखा जाता है, तो ढूंढाड़ शैली की जो जयपुर शैली है उसके अंदर मुगल शैली का सर्वाधिक प्रभाव देखा जाता है। अगला है, इसलिए इसमें वात्सायन कृत कामसूत्र, फकीरों को भिक्षा देती नारी, कुरान पढ़ती शहजादी, लैला मजनू, हाथी घोड़ों के दंगल के चित्र मिलते हैं। इस शैली का स्वर्णकाल सवाई प्रताप सिंह के शासनकाल को माना जाता है। आदमकद पोर्ट्रेट जयपुर शैली की विशेषता है। इस शैली में साहिब राम नामक चित्रकार ने ईश्वरी सिंह का राजस्थान में प्रथम आदमकद चित्र बनाया, जो वर्तमान में सिटी पैलेस जयपुर में है। जयपुर राज्य में कलाकार जहां कारखाना चित्र और लघु चित्र बनाते थे, उसे सूरत खाना कहलाता है। मोहम्मद शाह का नाम जयपुर चित्रशैला शैली से जुड़ा है। मोहम्मद शाह जो है वो जयपुर चित्र शैली से संबंधित है और आदमकद पोर्ट्रेट जो है वो भी इस जयपुर शैली से संबंधित था। अगली जो शैली है वो है अलवर शैली। इस शैली का जो स्वर्ण काल है वो विनय सिंह के शासनकाल में को माना जाता है। इस शैली पर ईस्ट इंडिया कंपनी का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा है, इसलिए इसे इसमें वन उपवन, कुंज विहार, अश्लील नृत्यांगना, वेश्याओं के चित्र मिलते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है कि किस चित्र शैली के अंतर्गत वेश्याओं के चित्र मिलते हैं, तो अलवर चित्र शैली। आगे हैं अलवर चित्र शैली के प्रमुख चित्रकार जमुना दास, सालिग्राम, छोटे लाल, बक्साराम और नंदराम जो है अलवर चित्र शैली के प्रमुख चित्रकार थे। आगे है राजस्थान में चित्रकला की जो शुरुआत है वो राणा कुंभा के शासनकाल में हुई थी और राजस्थान का प्रथम चित्रित ग्रंथ जो है शार्वक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी है, जिसकी रचना 1261 में मेवाड़ के तेज सिंह के काल में हुई थी, जो मारवा मेवाड़ चित्र शैली से संबंधित हैं। राजस्थान की चित्रकला पर आनंद कुमार ने स्वामी राजपूत पेंटिंग नामक पुस्तक में प्रथम बार प्रकाश डाला है। राजस्थानी चित्रकला का सर्वप्रथम वैज्ञानिक विभाजन 1916 में किया गया है। राजस्थान की आधुनिक चित्रकला की शुरुआत करने का श्रेय कुंदनलाल मिस्त्री को जाता है।
नेक्स्ट है दोस्तों हाड़ौती शैली। हाड़ौती शैली सबसे पहले किन जिलों में प्रसिद्ध है? तो बूंदी और कोटा जो शैली है वो हाड़ौती शैली के अंतर्गत आते हैं। इसकी दो उपशैलियाँ हैं, एक तो बूंदी शैली और दूसरी है कोटा शैली। सबसे पहले बूंदी शैली को समझ लेते हैं हम। इसे पशु पक्षियों की शैली भी कहा जाता है। इस शैली का स्वर्णकाल राव सुरजन सिंह हाड़ा के शासनकाल को माना जाता है। राजस्थानी चित्रकला का मुख्य प्रारंभिक केंद्र व राजस्थानी संस्कृति का पूर्ण चित्रण पशु पक्षियों के चित्र इस शैली की विशेषताएं हैं। क्वेश्चन आता है कि पशु पक्षियों के चित्र किस शैली की विशेषताएं हैं, तो वो बूंदी शैली की विशेषताएं मानी जाती हैं। महाराव उमेद सिंह के शासनकाल में निर्मित चित्रशाला संग्रहालय बूंदी शैली का श्रेष्ठ उदाहरण है, जिसे भित्ति चित्रों का स्वर्ग कहते हैं। रामलाल व सुरजन बूंदी राज्य के प्रमुख चित्रकार थे। रामलाल और सुरजन जो है वो बूंदी राज्य के प्रमुख चित्रकार थे। बूंदी शैली के अंतर्गत चित्रशाला संग्रहालय जो आता है वो उमेद सिंह के शासनकाल में निर्मित था। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है। अगला है कोटा शैली, जो शिकार शैली के उपनाम से भी जानी जाती है और इसका जो स्वर्णकार है वो महाराव राम सिंह के शासनकाल को माना जाता है। इस शैली पर वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव पड़ा है। युद्ध व रानियों के शिकार खेलते हुए दृश्य, दरबार का दृश्य आदि इस शैली की विशेषताएं हैं। नूर मोहम्मद जो है वो कोटा का प्रमुख चित्रकार था। आगे बात करते हैं हम विशेष जो है राजस्थान के भित्ति चित्रों को चिरकाल तक कई वर्षों तक जो जीवित रखने की एक आलेखन पद्धति है उसका उपनाम अरायस फ्रेस्को आला गिला पद्धति कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही बार एग्जाम में आया हुआ है कि भित्ति चित्रों को चिरकाल तक जीवित रखने की पद्धति क्या है, तो वो अरायस या आला गिला पद्धति कहलाती है। राजस्थान का शेखावटी क्षेत्र व बूंदी क्षेत्र भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं। ओपन आर्ट गैलरी के लिए शेखावटी क्षेत्र प्रसिद्ध है। ओपन आर्ट गैलरी के लिए शेखावटी क्षेत्र प्रसिद्ध है। तिब्बती इतिहासकार तारानाथ ने मरु प्रदेश के श्रृंगधर चित्रकार का उल्लेख अपने ग्रंथ में किया है। उस प्राचीन राज राजस्थानी कला का नाम मरु गुजर कला था। छठी शताब्दी ईस्वी या उसके आसपास विकसित हुई। राजपूत पेंटिंग का पसंदीदा माध्यम जो है वो पांडुलिपियों में लघु चित्र हैं। बाबूलाल मराठियों का संबंध पारंपरिक चित्रकला से है। अगली और अंतिम चित्र शैली है मेवाड़ शैली। मेवाड़ शैली बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध शैली है और सबसे पहले जिस शैली का उद्भव हुआ वो भी मेवाड़ शैली ही है और गुजरात से इस शैली का उद्भव हुआ है। तो मेवाड़ शैली के अंतर्गत जो है सबसे पहले उपशैली आती है मेवाड़ या उदयपुर शैली।
यह राजस्थान की मूल व सबसे प्राचीन शैली है। इस शैली का विकास कुंभा के शासनकाल में शुरू हुआ था, लेकिन इस शैली का जो स्वर्ण काल है वो जगत सिंह प्रथम का काल कहलाता है। कलीला दमना इस चित्र शैली के दो पात्र हैं। जगत सिंह प्रथम ने राजमहल में चितेरों की ओवरी तस्वीरारो कारखानों नाम से चित्रकला का विद्यालय खोला। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। चितेरों की ओवरी या तस्वीरारो कारखानों किस चित्र शैली से संबंधित है? तो मेवाड़ शैली से। और किसके शासनकाल का है? तो जगत सिंह प्रथम के शासनकाल का। उसके बाद इसको चित्रकला को सुव्यवस्थित रूप देने का श्रेय जो है महाराजा जगत सिंह को जो दिया जाता है, जिसके काल में मेवाड़ में रागमाला, रसिक प्रिया, गीत गोविंद जैसे विषय लघु चित्रों का चित्रण हुआ है। साहिब दीन व मनोहर उदयपुर शैली के चित्रकार है। 1605 में मेवाड़ के महाराजा अमर सिंह प्रथम के समय चित्रित रागमाला का चित्रकार निसारुद्दीन का संबंध मेवाड़ शैली से है। रागमाला का संबंध मेवाड़ शैली से है, जिसका चित्रकार निसारुद्दीन है। वर्तमान में रागमाला का चित्र दिल्ली के अजायबघर में सुरक्षित है। मेवाड़ी चित्रकला का शुरुआती उदाहरण रागमाला प्रसिद्ध श्रृंखला से उत्पन्न हुआ है। अगली चित्रशैली है मेवाड़ की उपशैली, जिसको हम बोलते हैं चावंड शैली। इस शैली का, इस शैली की जो चित्रकला है उसको अमर सिंह प्रथम के शासनकाल में ये विकसित हुई थी, जबकि ये प्रताप के शासनकाल में शुरू हुई थी। अमर सिंह प्रथम को चावंड शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है। इन्हीं के काल में प्रसिद्ध चितेरे नासरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किया था। नाथ द्वारा चित्र शैली, ये मेवाड़ की उप शैली है। नाथ द्वारा, जिसको हम राजसमंद शैली भी बोलते हैं, इसे वल्लभ शैली भी कहते हैं। इसके अंदर कृष्ण की बाल लीलाओं, कृष्ण यशोदा के चित्र, गायों, केले के वृक्ष आदि का चित्रण मिलता है। इस शैली का प्रारंभ व स्वर्ण काल राजसिंह के शासनकाल को माना जाता है। यह शैली उदयपुर शैली व ब्रज शैली का मिश्रण है। नाथ द्वारा शैली के प्रख्यात चित्रों का विषय श्रीनाथ जी के सहस्त्रा स्वरूप तथा नाथ द्वारा की पिछवाइयाँ, भित्ति चित्र व हवेली संगीत प्रसिद्ध हैं। नाथ द्वारा चित्र शैली के जो प्रसिद्ध हैं पिछवाइयाँ, जो पीछे की दीवार पर श्रीनाथ जी भगवान के पीछे दीवार पर बनवाई जाती हैं, कपड़े के ऊपर ये पिछवाइयाँ बनती हैं। भित्ति चित्र भी दीवार के ऊपर उकेरे जाते हैं और हवेली संगीत यहाँ का प्रसिद्ध है। तो ये थी राजस्थान की प्रमुख चित्र शैलियाँ और इन्हीं चित्र शैलियों से संबंधित एक क्वेश्चन एग्जाम के अंतर्गत हर बार पूछा जा रहा है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। साथ में अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर SCRIBE कर दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।